गाइस, अब जो सिरीज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, उसका नाम थौन आफसील है। ये सिरीज सोल लान के अनिमेटर्स ने ही बनाई है, तो आपको ये जरूर पसंद आएगी। सो विडियो को अंत तक जरूर देखना। एपिसोड के शिरुवात में हमें वोईस ओवर के थूरू प्रेसिन की कंडिशन बताई जाती है, असल में यहां डेमिन्स ने कब साकर लिया है, और डेमिन्स से लड़ने के लिए पूरी दुनिया के छे मंदिर आगे आए हैं, उन छे मंदिरों ने अपना अपना एक योधा और उन योधा को नाइट्स का हग गया है, और फिर हमें ये छे योधा एक एक करके दिखाये जाते हैं, जो डेमिन्स हंटिंग पास के बाहर एक डेवल से लड़ रहे हैं, और उनके बीच हमें एक आइकानिक लेवल की फाइट दिखाये जाती है, इन छे वारियर्स के बार जाता ताकतवर डेमिन है, और अब ये इन छे योधाओं पर हमला कर देता है, और डेमिन्स लॉट उन सभी वारियर्स को अपनी एक ही उंगली का इस्तमाल करके हरा देता है, लेकिन उन में से लॉंग जिनियो नाम का वारियर्स अभी भी हर नहीं मानता, और वो अपनी सार पर देता है, और उसके तलबार को अपने हाथ से ऐसे रोग देता है, मानो उसके लिए ये लड़ाई कोई खेल हो, लॉंग जिनियो फिर से उससे फाइट करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन डेमिन लॉट उससे अब लड़ने की बचाए, वहां से जानी लगता है, औ इसलिए पहली बार रात में तारे नजर आ रहे थे, डेमिन लॉट के जाने की वज़े से, अब इस दुनिया में टेंप्ररली शान्ती आ गई है, और अब दो सेनेक लॉंग जिनियो की वाइफ के पास आते हुए दिखाय जाते हैं, जो उसे कहती है कि तुम्हें राजा ने पुकारते हैं, और ये नाइट स्कूल के टीचर है, इन्होंने एक साल तक इन सभी बच्चों को नाइट बनने की ट्रेनिंग दी है, और आज एक साल बाद इन सभी का एक्जाम है, जिसमें इन सभी को अपनी अपनी सोल पार का लेवल चेक करना है, जिसकी सोल पार का लेव पर देकर मारता है और उसकी सोल पर 13 निकल कर आती है उसको पास कर दिया जाता है। एक दूसरा बच्चा अपनी सोल पर चेक करता है और उसकी सोल पर 27 कर आती है। इसलिए वो फुल टेडिकेशन के साथ तलवार लेकर पिलर पर मारता है। लेकिन उसकी सोल पार सिर्फ नौ निकल कराती है। उसको फेल कर दिया जाता है। वो बहुत जादा उदास हो जाता है और रोने की कंडिशन में आ जाता है। वो अपने टीचर से एक और बार ट्राइ करने को कहता है लेकिन उसके टीचर साफ मना कर देते हैं। क्योंकि अगर उसको दुबारा ट्राइ करने का मौका देया गया तो ये बाकियों के लिए अनफियर होगा। उदास हुआ बड़ा लांग हाॉशन अपने सबी दोस्तों के पास चाहता है और कहता है कि उसे एक और चांस चाहिए क्योंकि वो किसी भी कीमत पर पास होना चाहता है। और वो एक बहुत बड़ा नाइट बनना चाहता है। वो दिन रात प्रैक्टिस करता है और सभी से जादा महनत करता है। टीचर उसको एक और मौका देने के लिए रेडी हो जाते हैं। लेकिन वो एक शर्त रखते हैं। उन सभी बच्चों को फिर से ट्राइ करने का मौका दे दिया जाएगा। जो जियांग हू नाम के बच्चे को फाइट में हराएगा। सभी बहुत खुश हो जाते हैं और लांग हाउशांड जियांग से लड़ने के लिए आग्या आता है। उन दोनों के बीच स्वार्ट फाइट शुरू होती है। और हमें पता चलता है कि भले ही लांग हाउशांड की सोल पार काम है। लेकिन उसकी फाइटिंग एबिलिटीज बहाँ साधा अच्छी हैं। उनके बीच हमें आइकॉनिक लेवल की स्वार्ट फाइट देखने को मिलती है। और लड़ते लड़ते हमें नाइट्स के दस रूल्स भी बताया जाते हैं। वो दस रूल्स हैं। अब लड़ते लड़ते लोंग हाउश हैं। जियांग को अपनी बुद्धी और अपनी स्किल्स की मदद से हरा देता है। और लड़ते लड़ते ही फिर वो पिलर पर अपनी तलवार मारता है। और उसकी सोल पार अब 11 निकल कर आती है। सबी बहुत साधा खुश होते हैं और उसे पास कर दिया चाता है। अब फिर ऐसे ही बागे बच्चे भी जियांग से लड़ते हैं और अपनी सोल पार फिर से चेक करते हैं। टीचर भी हाला की कनफ्यूस हो जाते हैं कि आखिर पहले लॉंग हाउशन की सोल पार कम क्यों आई। अब फिर स्कूल से थोड़ी दूर के जंगल पर हमें एक नाकाब पोश लड़की भागते हुए दिखाए जाती हैं। जो तीन सैनिकों से बच्टे हुए भाग रही थी। वो सैनिक कम भेडिये थे और वो असल में थे कौन? ये हमें आगे पता चलेगा। वो सैनिक अलग लगतर ऐसे लड़की पर हमला कर रहे थे लेकिन लड़की उनसे बच्टे हुए वहाँ से भाग रही थी। बचने के स्टाइल से हम लड़की के अंदर की खूबियों को जान जाते हैं और समझ चाते हैं कि ये भी शायद या तो एक नाइट है या नाइट बनने की खूबी रखती है वो भेडिये जब उस लड़की को नहीं पकड़ पा रही होते तो वो आपस में बाते करते हैं कि उन लड़की लड़ने में बहुत अच्छी है और वो कई सैनिकों को हराब ही देती है लेकिन इस बीच उसे खुच चोड लग जाती है और इस वजह से वो जब थोड़ी कमजोर पड़ती है तो एक सैनिक आसमान में उचलकर उसे मार देता है और फिर सीन यहीं कट हो जाता है अब फिर स्कूल में सभी बचे वापस जाने लगते हैं और जाते जाते टीचर लॉंग हाउशन को लिक्विट टॉनिक देता है असल में ये लिक्विट टॉनिक सभी नाइट्स को स्ट्रॉंग बनने के लिए दिया जाता है और ये एक तरह का एलिक्सिर है जो नाइट की कल्टिवेटर में कैटलिस्ट की तरह काम करता है अब वो ये लिक्विड टॉनिक पेकर बहुत खुश हो जाता है और उसकी ये अचानक वाली खुशी देखकर टीचर थोड़ा अजीब सा महसूस करने लगते हैं और वो समझ आते हैं कि लॉन्ग हाउशन उनसे कुछ चुपा रहा है और वो इस लिक्विड टॉनिक का कुछ और करता है अब फिर उसका तो जियांग उसे बुलाने आ जाता है और वो दोनों जंगल के रास्ते घर की तरफ जाने लगते हैं अब जियांग अपना भी टॉनिक लिक्विड उसे दे देता है और यहां से हमें पता चलता है कि लॉन्ग हाउशन के मा बिमार रहती है और अपनी बिमार मा के लिए उसे ये टॉनिक लिक्विड चाहिए होता है उसे जब भी ये लिक्विड मिलता है वो अपनी मा को दे देता है जिस वज़े से उसकी सोल पार नहीं बढ़ पाई थी अब वो दोनों बात कर ही रहे थे कि तब ही वहाँ एक लड़की की आवाज आती है और लांग होशन भागा भागा वहाँ जब देखने जाता है तो वही लड़की उसे बेहोश मिलती है वो उसकी जैसे ही पास जाता है वो लड़की उसे खत्रा समझ कर उस पर अपना खंजर तान देती है लेकिन जब Long Haushan उससे उसका हाल पूछता है तो वो समझ जाती है कि ये अच्छा इंसान है और वो उसे उसके हाथ पर लिखकर बताती है कि मैं बोल नहीं सकती हूँ मेरे पीछे कुछ लोग पड़े हैं जो मुझे मारना चाहते हैं फिर तभी वहाँ कुछ लोगों की आवास आने लगती है और लड़की कहती है कि हमें भाग ना होगा लोग हॉशन कहता है कि वो मर्द है और वो डर कर नहीं भागेगा वो उनसे लड़ाई करेगा अब तभी वहाँ वो डेमन वुल्फ आ जाते हैं और उनको देखते ही लोग हॉशन थोड़ा डर जाता है और वो लड़की को गोद में उठा कर ते स्पीट में वहाँ से भाग लगता है लेकिन भागते भागते वो पत्थर से टकरा कर गिर जाता है और अब जब डेमन वुल्फ वहाँ आते हैं तो उनसे अपने तलवार से लड़ने लगता है और वो उनसे लड़ते लड़ते बहुत बेट रहा होता है और लड़ते लड़ते वो लड़की के उपर भ जात करता है डेमन वुल्फ की ताकत उनकी स्पीड है और उनकी कमजोरी उनका स्टामक है यह याद करके वो उन पर अटाक करता है और वो एक डेमन वुल्फ को हरा देता है अब लड़ाई बराबर की होने लगती है और दोनों ही एक दूसरे पर अटाक करने लगते हैं डेमन और औरा की वज़े से वो खुदी दूर चाकर गिरता है वो काफे पिटता है और काफी मार खाता है लेकिन वो लड़की को बचाने का हर प्रयास कर रहा हूता है उसे बहुत बुरा पीट कर बेहोश कर देते हैं लेकिन वो बेहोशी की हालत में भी जब उनसे लड़ता है तो एक गर्दन फट जाती है, और एक दैमनवुल्फ वहीं मर जाता है. और कहता है कि तुम जल्दी से यहाँ से भग कर, टेंपल नाइट में चली जाओ, वहां मेरे टीचर तुम्हें बचा लेंगे. अब लांग होशन बागी के डेमन वुल्फ से लड़ने के लिए खड़ा हो जाता है जिसके बाद ये एपिसोड फिर यहीं कत्म हो जाता है